ओम शांति। सुनते हैं आज नाइन्थ मई सेवेंटी सेवन की अव्यक्त वाणी। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है संपूर्ण पवित्रता ही विशेष पार्ट बजाने वालों का श्रृंगार है। आज की अव्यक्त वाणी में बाबा ने विशेष पार्ट की विशेषता क्या है, फिर बाबा ने सेकंड सेकंड कौन सा अटेंशन रखना है, इसके साथ बाबा ने सरस्वती को कौन सा आसन दिखाया है, एंड लास्टली कौन से दो शब्द टेंशन का आधार बन जाते हैं। तो आओ सुनते हैं 9 मई 77 की मुरली। संपूर्ण पवित्रता ही विशेष पार्ट बजाने वालों का श्रृंगार है। विशेष पार्टधारी आत्माओं प्रति बाप दादा बोले, अपने को इस ड्रामा के अंदर विशेष पार्ट बजाने वाले विशेष पार्टधारी समझते हो। विशेष पार्ट की विशेषता क्या है उसको जानते हो? विशेषता यह है कि बाप के साथ साथी बन पार्ट बजाते हो और साथ-साथ हर पार्ट अपने साक्षीपन की स्थिति में स्थित हो जाते हो। तो विशेषता क्या हुई? बाप के साथ साथी और साक्षीपन की। इस विशेषता के कारण ही विशेष पार्टधारी गाए जाते हैं। तो अपने आप को सदा चेक करो कि हर पार्ट बजाते हुए दोनों ही विशेषताएं रहती हैं, नहीं तो साधारण पार्टधारी कहलाए जाएंगे। बाप श्रेष्ठ और बच्चे साधारण, यह शोभेगा नहीं ना। विशेष पार्ट बजाने का श्रृंगार कौन सा है? संपूर्ण पवित्रता ही आपका श्रृंगार है। संकल्प में भी अपवित्रता का अंश मात्र ना हो, ऐसा श्रृंगार निरंतर है, क्योंकि आप सब हद के अल्पकाल के पार्ट बजाने वाले नहीं हो, लेकिन बेहद का हर सेकंड हर संकल्प से सदा पार्ट बजाने वाले हो। इसलिए सदा श्रृंगार की हुई मूरत अर्थात सदा पवित्र स्वरूप हो।
इस समय का श्रृंगार जन्म जन्मांतर के लिए अविनाशी बन जाता है। फिर बाबा ने कहा, मुख्य संस्कार भरने का समय अभी ही है। आत्मा में हर जन्म के संस्कारों का रिकॉर्ड इस समय भर रहे हो। तो रिकॉर्ड भरने के समय सेकंड सेकंड का अटेंशन रखा जाता है। किसी भी प्रकार के टेंशन का अटेंशन, टेंशन में अटेंशन रहे। अगर किसी भी प्रकार का टेंशन होता है तो रिकॉर्ड ठीक नहीं भर सकेगा। सदा काल के लिए श्रेष्ठ नाम की बजाय यही गायन होता रहेगा कि जितना अच्छा भरना चाहिए उतना नहीं भरा है। इसलिए हर प्रकार के टेंशन से परे स्वयं और समय का बाप के साथ का टेंशन रखते हुए सेकंड सेकंड का पार्ट बजाओ। मास्टर सर्वशक्तिमान आलमाइटी अथॉरिटी की संतान ऐसी नॉलेजफुल आत्माओं में टेंशन का आधार क्या है? टेंशन का आधार दो शब्द हैं। कौन से दो शब्द? क्यों और क्या। किसी भी बात में क्यों हुआ, ये क्या हुआ, जब ये दो शब्द बुद्धि में आ जाते हैं तब किसी भी प्रकार का टेंशन पैदा होता है। लेकिन संगमयुगी श्रेष्ठ पाठधारी आत्माएँ क्यों क्या का टेंशन नहीं रख सकती हैं, क्योंकि सब जानते हैं साक्षी और साथीपन की विशेषता से ड्रामा के हर पार्ट को बजाते हुए कभी टेंशन नहीं आ सकता। तो अपने इस विशेष कल्याणकारी समय को समझते हुए हर सेकंड के संस्कारों का रिकॉर्ड नंबर वन स्टेज में भरते जाओ। बाबा ने कहा कि अपने इस कल्याणकारी समय को समझते हुए ये श्रीमत है, हर सेकंड का संस्कारों का रिकॉर्ड नंबर वन स्टेज में भरते जाओ। मतलब हर समय ये समझ लो मेरा रिकॉर्डिंग हो रही है <laughs> और पूरे क्लब की रिकॉर्डिंग का टाइम चल रहा है। कितना अटेंशन चाहिए हर संकल्प पे, हर वचन पे, हर कर्म पे।
नॉलेजफुल स्टेज अर्थात इस संगम युग की स्थिति का आसन जानते हो? भक्ति मार्ग में विद्या की देवी सरस्वती को कौन सा आसन दिखा, दिखाया है? इसे क्यों दिखाया है? इसका विशेष गुण कौन सा गाया है? अब सुनिए बड़े ध्यान से, उसका विशेष गुण भी नॉलेजफुल का ही दिखाया है। सरस्वती का हमेशा नॉलेजफुल दिखाते हैं ना। राइट और रॉन्ग को जानने वाला ये भी नॉलेज हुई ना। कभी कभी तराजू दिखाते हैं, राइट और रॉन्ग को कर देती है ना सरस्वती फाइनल, तो जानने वाला ये भी नॉलेज हुई ना। तो नॉलेजफुल का आसन भी नॉलेज वाला ही दिखाया है। विशेष नॉलेज है राइट और रॉन्ग को जानने की। दूसरी बात, आपकी स्थिति का यादगार भी आसन के रूप में दिखाया है। सदा शुद्ध संकल्प का भोजन बुद्धि द्वारा ग्रहण करने वाले, सदा ही सर्वात्माओं द्वारा व रचना द्वारा गुण धारण करने वाले, उसी को मोती चुगने वा, उसी को मोती चुगने वाला दिखाया है। तीसरी बात, स्वच्छता। स्वच्छता के निशानी सफेद रंग दिखाया है। स्वच्छता अर्थात पवित्रता। तो सदा नॉलेजफुल स्थिति में स्थित ही रहने की निशानी हंस का आसन दिखाया जाता है। सरस्वती को सदा सेवाधारी रूप की निशानी बे-, बीन बजाते हुए दिखाया है। यह ज्ञान की वीणा सदा बजाते रहना अर्थात सवा-, सदा सेवाधारी रहना। जैसे आसन यादगार रूप में दिखाया है, वैसे सब विशेषताएं धारण कर पार्ट बजाना यही विशेष पार्ट है। तो सदा ऐसे विशेष पार्टधारी समझते हुए पार्ट बजाओ। प्रकृति के अधीन तो नहीं हो ना। हाँ, बाबा ने कहा ऐसा पार्ट बजाओ, विशेष पार्टधारी समझते हुए कि मैं विशेष पार्टधारी हूँ। प्रकृति के अधीन तो नहीं हो ना। प्रकृति का कोई भी तत्व हलचल में नहीं लावे। हम्म, कैसी भी तत्वों की हमारे सामने परीक्षा आए लेकिन हलचल ना हो। आगे चलकर तो बहुत पेपर आने हैं। देखो बाबा पहले से अवेयर कर रहे हैं, अभी भी आ रहे हैं, लेकिन इससे आगे और अधिक आने हैं। आगे चलकर तो बहुत पेपर आने हैं। किसी भी साधनों के आधार पर स्थिति का आधार ना हो। हम्म, कितना सुंदर डबल अटेंशन। किसी भी साधनों के आधार पर स्थिति का आधार ना हो, क्योंकि अंत टाइम जब पेपर होने हैं तो सारे साधन हो सकता है धोखा दे जाएं, साधन ना मिले तो ये नहीं साधन नहीं है तो अब स्थिति भी डाउन गई, नहीं, स्थिति का आधार साधन ना हो। माया जीत के साथ प्रकृति जीत भी बनना है। प्रकृति की हलचल के बीच यह क्या, यह क्यों हुआ, यह कैसे होगा, जरा भी संकल्प में टेंशन अर्थात अटेंशन कम हुआ तो फुल पास नहीं होंगे। इसलिए सदा अचल रह होना है। हाँ, कितना बाबा ने सुंदर बताया, जरा भी संकल्प में टेंशन हुआ तो अर्थात अटेंशन कम हुआ तो फुल पास फिर नहीं होंगे। इसलिए सदा अचल होना है। अच्छा, सदा अपने नॉलेजफुल आसन पर स्थित रहने वाले, हर सेकंड श्रेष्ठ पार्ट बजाने वाले, हर प्रकार के पेपर में फुल पास हो, पास विद ऑनर सम्मान सहित बनने वाले, सदा एक बाप की याद के रस में एक रस रहने वाले, ऐसे सदा बाप समान श्रेष्ठ आत्माओं को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।